Hello friends, welcome back to my new video. तो आज की जी हमारी वीडियो है बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार फ्रेंड्स। अक्सर ना जी हमारे घर में बड़े बड़े शॉपिंग बैग तो आते ही हैं जब हम शादियों ब्याह की देखिए शॉपिंग करते हैं या वैसे बच्चों की कोई स्कूल ड्रेस वगैरह लेते हैं, तो ये जी बच्चों के स्कूल ड्रेस का ही बड़ा सारा देखिए शॉपिंग बैग है फ्रेंड्स। बड़े बड़े शॉपिंग बैग होते हैं, जब चीज़ लेके आते हैं तो काफ़ी बढ़िया होते हैं, बट इससे ही ज़्यादा ये आज बढ़िया चीज़ बनाएंगे, ठीक है जी। तो फ्रेंड्स हमने क्या करना है, इसको अच्छे से खोल लेना है, इसकी एक एक पट्टी को हम संभाल कर रखेंगे। तो आज इतनी बढ़िया फ्रेंड्स चीज़ बनेगी जो आपने शायद ही पहले कभी ऐसा ये आइडिया देखा होगा। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा जो यूज़फुल है लेडीज़ के लिए, बहुत ही बढ़िया जी, और ज़ीरो कॉस्ट में ही ये हमारा बनेगा, इसमें कुछ नहीं लगेगा। तो जी इसको अच्छे से खोल लिया है, ठीक है जी। तो ये टोटल हमारे टू पार्ट हो गए और इन दोनों को बराबर रख लेंगे, ठीक है जी। और अब फ्रेंड्स क्या करना है, हमने इंची टेप से इसके कॉर्नर्स कट करनी है। तो इधर जी ढाई ढाई तीन तीन इंच के आ, हम इधर कॉर्नर कट करेंगे। ये फ्रेंड्स इसका कोई प्रो, प्रॉपर मेज़रमेंट नहीं कॉर्नर्स का, क्योंकि आपके पास जैसा जितना बड़ा शॉपिंग बैग है उसी अकॉर्डिंग ही आपको कॉर्नर कट होंगे। अगर इससे थोड़ा छोटा है तो दो या ढाई इंच। तो इधर जी मैं ढाई या तीन इंच के इधर मैं ये स्क्वायर साइज के कॉर्नर है पीस कट कर लेंगे। चारों चारों हमने बराबर रखनी है जी, बिल्कुल बराबर, तो ही हमारा मेज़रमेंट से ये सही आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब हमने एक पार्ट के इस तरह सेंटर में कट लगा देंगे। तो इस तरह हम सेंटर में कट लगा देंगे जी। उसके बाद कट लगाने के बाद फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इजी है, लास्ट में आप देखोगे तो आपके मुंह से वाव ही निकलेगी कि बहुत ही प्यारा हमारा फ्री का ही देखिए कितनी सुंदर चीज़ बनी है। अब जी इधर ना ये मैं लगाऊंगी जिप सेंटर में। तो इधर जिप ना फ्रेंड्स ये मार्केट से इजीली हमें लेसों की दुकान होती है जिससे मिल जाती है। तो इसके रनर भी वैसे ही एक रुपये के हिसाब से दर्जन मतलब आते हैं बारह के। तो इधर जिप इकट्ठी ही मैं जैसे हम बनाती रहती हूँ वीडियोस वगैरह तो ले आते हैं, तो इकट्ठा हमें सही पड़ता है। तो इधर कुछ नहीं करना जी, जिप के ऊपर हमने जो हमारा शॉपिंग बैग है कट करा था जो पार्ट, उसको दोनों पार्ट को दोनों साइडों में जिप के हमने इस तरह देखिए स्टिच कर लेना है, ठीक है जी। थोड़ा थोड़ा जिप का हमने एक्स्ट्रा ही रख लिया तो वो हम बाद में कट कर लेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल इजी है फ्रेंड्स। और अब जी एक पार्ट हमने स्टिच कर दिया, अब ये दूसरा जो हमने शुरू में ये सेंटर में कट लगाया था जिप के लिए, तो अब जी इधर हमने दूसरी साइड भी बस सेम ऐसे ही जिप के ऊपर रखना है और इधर से <clears throat> बस स्टिच करते जाना है। तो फ्रेंड्स ये वाला जो आज मैं ऑर्गेनाइज़र बनाने जा रही हूँ तो बहुत ही सिंपल, बहुत ही बढ़िया है। वैसे तो शॉपिंग बैग भी अच्छा है, कई कमेंट कर देते हैं कि इसको काटने की क्या ज़रूरत थी, ये तो काफ़ी बड़ा है, इसमें सामान आ सकता है। फ्रेंड्स अगर उसी चीज़ को हम दोबारा रिसाइकलिंग रीयूज़ करते हैं तो थोड़ा सा और चीज़ मतलब हमारी निकल कर आती है और ज़्यादा यूज़फुल। तो वैसे का वैसे ही ये देखिए बनने के बाद बन जाएगा। तो इधर जी जिप लग चुकी है। अब हम इसको दोनों जो साइड्स है दोनों को बराबर रख लिया। अब इसकी चारों साइड्स हम स्टिच कर देंगे। ठीक है जी, इधर साइडों में कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ऑलरेडी ही एक कन्नी इसके बनी हुई है, बस सिंपल हमने स्टिच करना है। तो फ्रेंड्स आप इस प्रोसेस से आप कपड़े का भी बना सकते हो जो मैं ये बनाने जा रही हूँ। तो इस तरह ही बस मेज़रमेंट लेकर आप बना सकते हैं। तो इधर जी सारी हमने स्टिच कर दी कॉर्नर्स को, अभी हमने छेड़छाड़ नहीं करनी, पहले हमने ये चारों साइड से इसकी स्टिच कर देंगे। तो अब ये थोड़ी सी फ्रेंड्स ये रनर डालना इसके अंदर बहुत ज़्यादा इजी है। थोड़ा सा जो जिप है उसकी तार सी निकाल लेंगे और एक साइड से जिप डालेंगे, दूसरी से तार डालेंगे तो खींचेंगे ना जब इसको वायर को तार को जो एक्स्ट्रा जो निकली हुई है तो रनर हमारा ईजिली डल जाता है। अब जी बारी आती है कॉर्नर्स की। अब ये रनर डालने के बाद ये साइड रह गई थी तो उसको भी मैं स्टिच कर देती हूँ। रनर डालने के बाद हमने ये वाली साइड इसकी स्टिच करनी है। उसके बाद जी हम करेंगे इसके कॉर्नर को स्टिच। तो फ्रेंड्स ये सारा प्रोसेस हो चुका। अब एक्स्ट्रा जिप है उसको कट कर देते हैं जो हमने एक्स्ट्रा थोड़ी थोड़ी रखी थी। और इसके ऊपर हम दोबारा से थोड़ा सा स्टिचिंग कर देंगे ताकि थोड़ा सा मजबूती बनी रहे। और इसके ऊपर हम थोड़ी थोड़ी स्टिप्स भी लगाएंगे जो हमने शॉपिंग बैग की काटी है ये वाली। तो इस तरह हमारे कॉर्नर्स है वो थोड़े से और मजबूत हो जाएंगे। तो कॉर्नर से इसको हम फिनिश कर देंगे इधर जिप वाली साइडों में इसको लगाकर। बाकी दो साइडों में तो लगाने की ज़रूरत नहीं फ्रेंड्स, ऑलरेडी कन्नी सी बनी हुई है। तो जी बस इधर कुछ नहीं करना, हमने एक डेढ़ या एक इंच की पट्टी काटी है जो हमने शुरू में काट कर रखी थी इसी पोली थी इसी शॉपिंग बैग की, तो उसको हम इधर कॉर्नर के लिए यूज़ में लेंगे। तो ठीक है जी, लग चुकी। अब कॉर्नर की बारी आती है। कॉर्नर को हमने इस तरह कुछ करना है, इस तरह खड़े कर कर बराबर कर कर और हमने इनको स्टिच करना है। सेम प्रोसेस से फ्रेंड्स हमने चारों कॉर्नर्स को इस तरह स्टिच करना है। तो इस तरह फ्रेंड्स कॉर्नर्स से जब कॉर्नर मेज़रमेंट से काम करेंगे, चारों कॉर्नर्स बराबर होंगे, स्क्वायर साइज़ के बीच में हमने इनको कट करा है, तो शेप इससे जो ऑर्गेनाइज़र बनने जा रहा है उसकी बहुत ही ज़्यादा सुंदर आएगी। तो वो आपको लास्ट में जब सारा स्टिच हो जाएगा उसके बाद पता लगेगा। तो जी बस फ्रेंड्स ये भी दो चार मिनट में हम इसके कॉर्नर स्टिच कर देते हैं। फ्रेंड्स इस तरह के शॉपिंग बैग काफ़ी मजबूत होते हैं, जो बड़े बड़े साइज के होते हैं, तो इनको ये हमारे काफ़ी सालों साल चलते हैं। तो इधर भी जी अब कॉर्नर स्टिच हो गए, तो इसको भी बस पट्टी ये शॉपिंग बैग की लगाकर इसको भी फिनिश कर देंगे। तो जी ये देखिए फ्रेंड्स बन गया जी हमारा फाइनल लुक इसका। देखिए कितना प्यारा एक मतलब ऑर्गेनाइज़र बन गया, जैसा कि ऑनलाइन हम परचेज़ करते हैं, बट ये थोड़ा शॉपिंग बैग से बना है। आप इस तरह इस वे से कपड़े का भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। अब हम इसको अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। इसमें अपने जैसे कहीं जाना हो, जूते चप्पल वगैरह शूज़ वगैरह भी रख सकते हैं। जेंट्स लेडीज़ बहुत ही बड़े साइज का बना है और मैं इसमें आपको कपड़े भी रख कर दिखाऊंगी। तो आठ दस कपड़े इजीली इसमें आ जाते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही ज़्यादा प्यारा बन गया है। कॉर्नर्स देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं, इसकी शेप प्रॉपर पता लग रही है। जिपर बन गया है फ्रेंड्स ये हमारा। और साइडों में जो इसी शॉपिंग बैग के हैंडल कट करे थे वो मैंने पकड़ने के लिए साइडों में लगा दिया है। तो जी ये शर्ट्स, जेंट्स शर्ट्स डाली है मैंने इस तरह देखिए सात आठ तकरीबन दस के तकरीबन इसमें आ जाती है। तो हम कहीं इसको लेकर जाना है तो हम ईज़िली आठ दस शर्टें ईज़िली लेकर जा सकते हैं। एक जीन्स भी डाल दी है। तो फ्रेंड्स इस तरह देखिए बहुत ही प्यारा एक शॉपिंग बैग से हमारा देखिए ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो जाता है। शॉपिंग बैग मतलब एक हमारा इस तरह जिपर ऑर्गेनाइज़र बन गया है जी। इसमें हम अपने काफ़ी गर्मियों के कपड़े भी रख कर अपने कपड़े सुमुहा सकते हैं फ्रेंड्स, जिनकी ज़रूरत नहीं। तो इस तरह कपड़ों की क्रीज़ वगैरह भी नहीं ख़राब होती। तो इस तरह फ्रेंड्स आप देखिए बहुत ही इजी है बनाना और कुछ भी नहीं हमारा लगा। एक हमने इसमें जिप ज़रूर लगाई है। तो इस तरह फ्रेंड्स दूसरा आइडिया इसी तरह का शॉपिंग बैग है, थोड़ा छोटा है, उसके एक हैंगर लगा के आगे की तरफ़ से आ, मैंने कट कर दिया थोड़ा सा उसको और नीचे देखिए फ्रेंड्स शेप है ऑलरेडी रेडी इसकी बनी हुई है और एक कार्डबोर्ड लगा देंगे बेस के लिए और इसको हम आगे का है जो इसको कट नहीं करेंगे, जब कपड़े रखने हैं तो पीछे की तरफ़ फोल्ड कर देंगे। तो इसमें हम देखिए अब मैं कपड़े रख कर दिखाती हूँ, काफ़ी सारे कपड़े हम रख सकते हैं। फ्रेंड्स ये वाला वीडियो मैंने इस वाले ऑर्गेनाइज़र की मैंने चैनल पे डाल रखी है, काफ़ी अच्छे व्यूज़ हैं। अगर आप देखने के इच्छुक हैं तो ज़रूर चैनल पर जाकर देखना, ज़रूर विज़िट करना। तो फ्रेंड्स इस तरह के आज मैंने आपके साथ दो प्यारे प्यारे आइडिया शेयर किए हैं। होप आपको आइडिया अच्छे लगे हों। और इधर जी बस हैंगर लगाया हुआ है, ऊपर की तरफ़ सुई धागे से किया हुआ है। और इस तरह ये हमारे कपड़े, इनको डस्ट वगैरह भी नहीं लगती फ्रेंड्स। तो इस तरह के ऑर्गेनाइज़र आप जब आपके घर में आते हैं बड़े बड़े शॉपिंग बैग तो ज़रूर बनाकर रखें। तो फ्रेंड्स ओके जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।